तो गाइस Samsung M34 में एक नया अपडेट रोल आउट हो गया और जनरली गाइस M series के फोन्स में यहाँ पे दो अपडेट एक महीने में कभी नहीं आते हैं। अब ये अपडेट क्यों आया है, इसके पीछे क्या कारण है, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए गाइस आज की वीडियो शुरू करते हैं। तब तक आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करके वीडियो को शेयर जरूर कर देना। चलिए आज के वीडियो से शुरू करते हैं। तो Samsung M34 में यहाँ पे गाइस 237 MB का एक अपडेट रोल आउट हुआ है गाइस। आज की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे गाइस 28 दिसंबर की। एंड इस अपडेट के बारे में गाइस मुझे रवि भाई ने यहाँ पे इन्फॉर्म किया, मैं इनका कमेंट भी यहाँ पे देखिए डिस्प्ले में लगा देता हूँ। एक्चुअली इन्होंने मेरी रिसेंट शॉर्ट्स में मुझे इन्फॉर्म किया इसके बारे में। अब ये जो अपडेट है यहाँ पे 237 MB का है और इसका सबसे बड़ा कारण ये है गाइस, देखिए M series में अपडेट जनरली 3 महीने में एक बार आता है, छोटे मोटे अपडेट्स की बात करें। अभी गाइस 12 तारीख को इसमें अपडेट आया था One UI 6 का, तो मेरे हिसाब से इसमें जनवरी से पहले तो अपडेट आना बनता ही नहीं था, बट यहाँ पे अभी सैमसंग ने रोल आउट क्यों किया, इसका रीज़न ये है गाइस, जो One UI 6 का अपडेट आया था उसमें जो सिक्योरिटी पैच लेवल था वो था गाइस 1 नवंबर 2023 का, लेकिन जितने अपडेट्स गाइस बाकी फोन्स में आए उनमें जनरली 1 दिसंबर का अपडेट रोल आउट कर दिया गया। तो इसमें भी गाइस अब 1 दिसंबर का यहाँ पे सिक्योरिटी पैच लेवल आ गया है जो कि एकदम लेटेस्ट है यहाँ पे। एंड यही कारण है कि यहाँ पे M34 में इनको एक अपडेट रोल आउट करना पड़ा 230 MB के अराउंड का। और ये जो साइज होता है ये सिर्फ और सिर्फ सिक्योरिटी पैच लेवल को ही यहाँ पे टारगेट करता है। इसमें आपको कोई भी नए एडिशनल चीज़ें नहीं देखने को मिलेगी। हाँ, थोड़ी बहुत हम लोग कह सकते हैं जो बैटरी में जो बैटरी बैकअप होता है या फिर थोड़ा बहुत ऑप्टिमाइजेशन में ऊपर नीचे कहीं अगर कुछ दिक्कत इनको लगी होगी One UI 6 में तो वो थोड़ा बहुत यहाँ पे ठीक हो गई होगी, बट 98% चीज़ें सारी की सारी सेम ही आपको नोटिस होंगी। तो एज सच कोई Performance में भी ऊपर नीचे आपको देखने को नहीं मिलेगा। सिर्फ और सिर्फ जो सिक्योरिटी पैच लेवल है वो गाइस 1 दिसंबर 2023 का अपडेट कर दिया गया है। बाकी गाइस अब आप लोग बताओ कि क्या आपने कुछ नई चीज़ नोटिस करी इस अपडेट के बारे में या फिर आपको वही सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं Performance पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इतना ही था गाइस इस वीडियो में, मुझे इतना ही इन्फॉर्म करना था। एंड गाइस I hope आपने भी फोन को अपडेट कर लिया होगा। एंड प्लीज गाइस अपडेट कर लीजिएगा, क्योंकि अपडेट नहीं करोगे तो आगे आने वाला One UI 6.1 आपको नहीं मिलेगा। तो चलिए गाइस इतना ही था आज की इस वीडियो में। वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, साथ ही में चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आप चलेंगे नए टेक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।